Hello friends, welcome to exam के दीवाने। तो आज हम फिर से हाजिर हैं आपके सामने नए क्वेश्चंस के साथ। तो आज का टॉपिक है आपका टाइम एंड वर्क। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टाइम एंड वर्क। और आज का पहला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। ए और बी दोनों एक काम को 20 और 30 दिनों में समाप्त कर सकते हैं। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि दोनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। तो करते हैं। क्वेश्चन में कहा गया है ए है वो किसी काम को, यानी कि ए के साथ ए वाला और बी के साथ बी वाला, तो ए काम को करता है बीस दिन में और बी है बी करता है उस काम को तीस दिन में। ठीक है, तो क्वेश्चन कह रहा है कि दोनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। तो करते हैं, इन दोनों का हम एलसीएम लेते हैं, यानी कि जो 20 और 30 है इन दोनों का हम एलसीएम लेते हैं। इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो एलसीएम कितना आएगा, तो एलसीएम आएगा दोनों का 60। जो ये 60 आया है ये है हमारा टोटल वर्क, टोटल वर्क यानी कि टोटल काम, यानी कि पूरा काम हमारा 60 है। तो अब हम देखते हैं हमारा 20 से 60 कितनी बार जाएगा, तीन बार, 20 दिए 60, 30 से ये 60 दो बार। तो ये क्या आया है हमारा, ये आ रहा है हमारा एक दिन का कार्य, यानी कि one day work, one day work, एक दिन का कार्य। एक दिन का कार्य ये है, टोटल वर्क ये रहा। तो ठीक है, तो करते हैं क्वेश्चन के दोनों मिलकर, दोनों मिलकर कितना कर रहे हैं एक दिन में काम, दोनों मिलकर एक दिन में कर रहे हैं टोटल पाँच काम। अभी आपको समझाने के लिए ये सब कर रहा हूँ, फिर आप बहुत ही आसान तरीके से कर दोगे। तो एक दिन का दोनों काम है पाँच, तो टोटल काम के लिए जो टोटल काम है उसमें एक दिन के काम से भाग करते हैं, यानी कि साठ में पाँच से भाग देंगे तो कितना आएगा, पाँच एकन पाँच और पाँच दूनी दस, यानी कि दस दिन में, सॉरी बारह दिन में पूरा काम ए और बी मिलकर समाप्त कर देंगे। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। ठीक है, अगर समझ आ गया है तो फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। ए और बी किसी काम को क्रमशः दस और पंद्रह दिन में समाप्त कर सकते हैं। दोनों मिलकर एक साथ काम शुरू करते हैं और तो चार दिन बाद एक काम छोड़कर चला गया, तो शेष काम को बी द्वारा किया जाता है, तो पूरा काम कितने दिन में होगा। तो करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है ए है किसी काम को दस दिन में कर सकता है, बी है उस काम को पंद्रह दिन में कर सकता है, ठीक है। तो आ यहाँ अभी सेम लास्ट क्वेश्चन की तरह दोनों का एलसीएम लेते हैं। एलसीएम आएगा दोनों का तीस, दस से ये तीन बार, पंद्रह से दो बार। ये आ गया हमारा टोटल वर्क, यानी कि पूरा काम। ये आ गया हमारा एक दिन का काम, ठीक है। यहाँ तक जैसे लास्ट क्वेश्चन में किया था सेम यह ऐसे ही करना था, लेकिन अब होगा यहाँ से आगे स्टार्ट जो करना है इस क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन कह रहा है दोनों मिलकर एक साथ काम शुरू करते हैं, यानी कि ए और बी दोनों साथ काम करते हैं। तो चार दिन बाद एक काम छोड़कर चला गया, किसी उसको कुछ काम आ गया होगा या उसको कहीं ज़्यादा कुछ पैसे मिल रहे होंगे, इस वजह से वो छोड़कर चला गया। तो, तो क्वेश्चन कह रहा है शेष काम को बी द्वारा किया जाता है। तो ठेका लिया था बेचारे ने, तो पूरा करना पड़ता उसको। तो पूरा काम कितने दिन में होगा? तो करते हैं, जो ये काम है, जो एक दिन का काम है, ये चार, चार दिन दोनों ने साथ मिलकर किया होगा। जो काम है चार दिन तक दोनों ने साथ किया था ना, तो चार दिन में दोनों ने कितना काम कर लिया? तो एक दिन में पाँच किया था, एक दिन में पाँच, तो चार दिन में कितना किया होगा? तो चार दिन में किया बीस काम। देखिए एक दिन के काम में जितने दिन काम किया है उससे गुणा कर देते हैं, तो चार दिन उसने काम किया, ठीक है। तो हमारा बीस काम दोनों ने मिलकर कर लिया था। देखिए चार दिन में दोनों ने बीस काम कर लिए थे। तो जो टोटल काम है उसमें से बीस को माइनस करते हैं तो आ गया दस काम शेष बचा है, दस काम शेष बचा है। तो इसको शेष काम को कौन करेगा? इसको करेगा बी। इस शेष काम को कौन करेगा? तो इसको करेगा बी। तो बी का एक दिन काम कितना है? दो। तो इसमें दो से भाग देते हैं, इनके दो पंजे दस, दो पंजे दस, दस हो गया। देखिए बी अकेला इस काम को, बचे हुए काम को पाँच दिन में करेगा। क्वेश्चन कह रहा है पूरा काम कितने दिन में होगा? पूरा काम चार दिन दोनों ने साथ किया था और पाँच दिन बी ने अकेले ने, तो पूरा काम कितना हो गया? नौ दिन में पूरा काम समाप्त हो चुका है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे सही हो जाता है। उम्मीद है समझ आ गया होगा। अगर समझ आ गया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ए और बी एक काम को क्रमशः 20 और 30 दिन में समाप्त कर सकते हैं। नौ दिन बाद बी काम छोड़ देता है, शेष काम को ए समाप्त करता है। पूरा काम कितने दिनों में समाप्त होगा? क्योंकि पहले क्वेश्चन में काम को ए छोड़कर गया था, इसमें बी छोड़कर जा रहा है। सेम ऐसे ही होगा, तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है। और मैं सभी की कमेंट पढ़ूंगा, जिसका आंसर सही होगा उसको रिप्लाई भी करूंगा, ठीक है। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना है, ठीक है। तो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ए और बी किसी काम को क्रमशः 20 और 30 दिन में करते हैं। ए शुरू से अंत तक काम करता है, लेकिन बी आधे समय तक काम करता है। पूरा काम कितने दिन में समाप्त होगा? तो करते हैं क्वेश्चन कर कह रहा है ए है जो कि एक काम को 20 दिन में पूरा कर देगा, दूसरा है बी उस काम को ये 30 दिन में पूरा कर देगा, ठीक है। तो ए करता है 20 दिन में, बी करता है 30 दिन में। तो सेम पैटर्न दोनों का एलसीएम कितना होगा? साठ। बीस से ये तीन बार में और तीस से ये दो बार में, ठीक है। एलसीएम लेने के बाद ये हमारा आ गया टोटल वर्क, ये आ गया हमारा एक दिन का कार्य, ठीक है। अब क्वेश्चन कह रहा है ए शुरू से अंत तक काम करता है, ए शुरू से अंत तक काम करता है, लेकिन बी आधे समय तक काम करता है। पूरा काम कितने दिन में समाप्त होगा? तो करते हैं ए प्लस बी करते हैं साठ दिन में, दोनों मिलकर साठ काम करते हैं ए और बी, ठीक है। तो क्वेश्चन कह रहा है ए शुरू से अंत तक वटे में, ए शुरू से अंत तक काम करता है, यानी कि तीन है वो पूरा काम तीन शुरू से एंड तक लगा रहता है, ये पूरा एंड तक करेगा। लेकिन बी आधे समय तक काम करता है, आधे समय तक काम करेगा तो इसका आधा ही तो करेगा वो। जब वो आधे समय तक काम कर रहा है तो दो का आधा ही काम तो करेगा, तो दो का आधा कितना होगा? एक, तो प्लस एक, आधे समय तक काम कर रहा है तो दो का आधा करेंगे तो एक, ए पूरा काम कर रहा है तो वो तीन पूरा काम करेगा। तो करते हैं साठ बटे तीन और एक चार, यानी कि इसका आ गया पंद्रह दिन में पूरा काम समाप्त होगा, यानी कि पंद्रह दिन। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे सही हो जाता है। उम्मीद है समझ आ गया होगा, अगर समझ नहीं आया तो मुझे कमेंट करके बता देना, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ए और बी किसी काम को क्रमशः बीस और तीस दिन में समाप्त कर सकते हैं। पहले दिन एक, दूसरे दिन बी काम बारी बारी से करते हैं, क्योंकि पहले दिन एक पर काम पर आता है और दूसरे दिन बी काम पर आता है। तो पूरा काम कितने दिन में होगा? तो चलिए करते हैं सेम ऐसे ही। ए का बीस काम, बी तीस दिन में, ए काम को बीस दिन में, बी काम को तीस दिन में, तो दोनों का एलसीएम साठ होगा, बीस से तीन बार और तीस से दो बार। ठीक है, तो पहले दिन यानी कि पहले दिन ए काम पर आता है, पहले दिन ए काम पर आ रहा है और दूसरे दिन बी काम पर आ रहा है। पहले दिन ए काम पर आया, दूसरे दिन बी आया, फिर तीसरे दिन ए आएगा, फिर चौथे दिन बी आएगा, ए आएगा पहले दिन, बी आएगा दूसरे दिन। ठीक है, तो यहाँ पे करते हैं, यानी कि दोनों मिलकर दो दिन में काम करेंगे। बात को समझना, यहाँ पे जो है दोनों मिलकर काम दो दिन में करेंगे, दोनों मिलकर काम को दो दिन में करेंगे, पहले दिन ए और दूसरे दिन बी। तो करते हैं, हमारा है टोटल वर्क है साठ, टोटल काम कितना है साठ बटे, और इन दोनों का एक दिन काम कितना है हमारा, इन दोनों का एक दिन का काम कितना है, तो इससे पाँच, एक दिन का काम कितना है पाँच, तो कितना आ गया बारह, कितना होगा पाँच एक पाँच, पाँच दूनी दस, बारह। हमारा एक दिन के काम से साठ में भाग देंगे तो हमारा बारह दिन आ गया। तो अब क्वेश्चन कह रहा है कि पूरा काम कितने दिन में होगा, जबकि ये ए और बी बारी बारी से काम पर आ रहे हैं। तो पहले दिन ए और दूसरे दिन बी आता है, तो दोनों मिलकर दो दिन ही तो काम करेंगे, दोनों मिलकर दो दिन ही तो काम करेंगे, तो इसमें दो से गुणा कर देंगे, तो बारह दूनी चौबीस डेज, यही हमारा आंसर होगा। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। उम्मीद है समझ आ गया होगा। अगर समझ आ गया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और आपको वीडियो कैसी लगी ये कमेंट करके बताना। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और एक, इसका अगला पार्ट कल अपलोड करेंगे। सो thank you, जय हिंद, जय भारत।